प्लीज सब्सक्राइब और प्रेस बेल आइकन तो गेट नोटिफाइड वेनेवर वी अप्लोड अन्यू वीडियो इसकी उचाई इतनी है कि अगर हम आइफल टावर को तीन बार खड़ा कर दें उसके बराबर Empire State Building के दुगनी इस वक्त दुनिया की सबसे उची विल्डिंग बर्च खलीपा जी हाँ दुबई इस्तित इस बिल्डिंग के बारे में आज मैं बात करने का है हम बात शुरू करते हैं इसके निर्मान से जिस जगे पर इसका निर्मान हुआ है यह जगे पहले दुबई की आर्मी का बेस केमप हुआ गरत थी काफी बड़ी जगे थी लेकिन फिर इसके जगे पर राजा को बिल्डिंग बनवानी थी तो वहां से बेस केमप फटवाया गया जो building का design है यह काफी आकरशक है काफी सारे scientists इस पे research कर चुके है और काफी सारे इसके पीछे research हुई जो इसका design है वो रेगिस्तान में खिलने वाले fool के उपर है एक तो रेगिस्तान में fool कितनी मुश्किल से खिलता है और यह building भी यह कजूबा ही है तो इस वज़े से इसका जो design है वो राजा ने बिलकुल नकाशे से करवाया था अब आते हैं building के नाम के उपर नाम इसका बुर्ज खलीफा नाम भी अपने आप में काफी आकरशक है बुर्ज बुर्ज का Arabic में मतलब होता है tower यानि building और खलीफा का मतलब राजा राजा ने बनवाया building का राजा और इस वक्त यह है भी राजा इस वक्त यह दुनिया की सबसे उची building है तो यह इसे building का राजा बना देखती है इस building में सिर्फ एक ही अजूबा नहीं है बहुत सारे अजूबा है उन वेसे एक अजूबा यह है कि जो temperature building के ground floor पे होता है इसके top floor पे उससे 6 degree कम temperature होता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि building जब उपर जाती है तो यह इतनी उचाई पर पहुँच जाती कि उस पर atmospheric change आ जगता है अब चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो या बरसात हो सबसे उपर 6 degree कम तापमान आपको मिलेगा अब बात शुरू करते हैं building के निर्मान की इस building का जब नीव हो गई थी नीव पढ़ने के 1093 दिन के भीतर ही इस building की पहली 100 मंजिले बनके तयार हो गई थी मतलब की तीन दिन के अंदर एक मंजिल उन्होंने बना के तयार कर दी थी तो रफतार देखके तो आप अब जौक ही जाएंगे दूसरी बात इस building के अंदर जॉर्जियो अर्मानी का डिजाइन करावा होटल मोजू थी और जब जौक ही अर्मानी इस होटल को डिजाइन कर रहे थे तो किंग ने उससे कहा था दुबई के किंग ने कि इस होटल को ऐसा बनाना कि ये घर जैसा लगे तो जौक ही अर्मानी ने इसे बखुबी निवाया और उसका result ही आया कि इस होटल के अंदर कोई reception नहीं है कोई check-in की place नहीं है ये आपको बिल्कुल घर जैसा मैसूस होगा भुर्ज खलीफा के अंदर 17,000 से ज़्यादा दर्वाजे है और अगर आप गूगल चालू करेंगे तो आप गूगल पर इसका live view देख सकते हैं और ये करने के लिए गूगल ने 40 pond का camera जो आपके back के size का होगा building के tower के सबसे उपर लगाया है बताने को तो और भी कई सारी चीज़े हैं लेकिन जो अनोखी बाते थी यो पहले आपको बता दी है अब भी अगर कोई शंका हो और कुछ आपको जानना हो तो आप हमें mail कर सकते हैं हमारी website पर हमसे सवाल पूछ सकते हैं फिर हाजिर हूँगा मैं reality talk पे किसी और मुद्दे के साथ चर्चा करूँगा आपके साथ किसी और building किसी और आदमी या किसी और चीज़ की तब तक के लिए नमस्क्राइब